नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे SN सीरीज के Plummer Block में बेयरिंग के साथ में यूज होने वाली अडेप्टर स्लीव और लोकेटिंग रिंग के बारे में। SN सीरीज के Plummer Block में तीन टाइप के बेयरिंग यानी तीन अलग अलग नंबर के बेयरिंग का यूज किया जाता है। अब इन तीन अलग अलग बेयरिंग नंबर में किस साइज की अडेप्टर स्लीव और किस साइज का लोकेटिंग रिंग लगता है वो भी आज हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो दोस्तों वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और हमारे दूसरे चैनल Mechanical Gyaan का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, उस चैनल को भी जाकर जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों एक एग्जांपल लेके चलते हैं SN 509 नंबर Plummer Block की। SN 509 नंबर जो Plummer Block होता है इसमें तीन बेयरिंग का यूज किया जाता है, 1209 के, 2209 के और 22209 के। 1209 के बेयरिंग नंबर के लिए H209 अडेप्टर स्लीव का यूज किया जाता है और जो 2209 और 22209 बेयरिंग नंबर्स होते हैं इसके लिए H309 अडेप्टर स्लीव का यूज किया जाता है। अब H209 और H309 स्लीव में क्या फ़र्क होता है वो हम देखेंगे। दोस्तों जो H209 स्लीव होती है उसकी विड्थ H309 स्लीव से कम होती है और इसको हम समझेंगे आगे एक टेबल के साथ। इस टेबल में दोस्तों सबसे पहले है बेयरिंग नंबर, उसके बाद है adapter sleeve size, locating ring size, bearing की विड्थ जो बेयरिंग हम यूज कर रहे हैं, एक छोटी सी कैलकुलेशन और लास्ट में है सीए। सीए दोस्तों वो डायमेंशंस है Plummer Block में जहां पे बेयरिंग ने फिक्स्ड होना है लोकेटिंग रिंग के साथ में। ठीक है दोस्तों, तो ये जो सीए की डायमेंशन है ये लोकेटिंग रिंग के साइज पता करने में काफ़ी हेल्प करती है। तो दोस्तों हम जो बेयरिंग Plummer Block यूज कर रहे हैं वो है SN 509। तो सीए की वैल्यू मैं सबसे पहले बता देता हूं कि जो इस Plummer Block में सीए की डायमेंशन होती है वो होती है 31 mm। तो बेयरिंग इसमें सबसे पहला जो हम यूज कर रहे हैं वो है 1209 के। 1209 के बेयरिंग के लिए स्लीव अडेप्टर स्लीव का यूज किया जाएगा H209। लोकेटिंग रिंग का साइज रहेगा दोस्तों इसमें 6 mm और इसमें दो लोकेटिंग रिंग का यूज किया जाएगा। और ये जो बेयरिंग होता है बारह बारह सौ नौ के, इसकी विड्थ होती है 19 mm। ठीक है दोस्तों, तो आगे हम इसकी कैलकुलेशन करके देखते हैं। 19 mm में अगर हम दो लोकेटिंग रिंग यानी 6 mm प्लस 6 mm करेंगे तो ये जो इसको कैलकुलेट करने के बाद हमारे पास आएगा 31 mm। ठीक है दोस्तों, तो यानी ये जो सीए की वैल्यू है 31 mm, इसको हमने कवर करना है बेयरिंग की विड्थ और लोकेटिंग रिंग के साथ में, ताकि बेयरिंग हमारा Plummer Block में इधर उधर मूवमेंट ना करे। तो ये जो लोकेटिंग रिंग होते हैं ये बेयरिंग के आउटर को लॉक करने का काम करते हैं, ताकि बेयरिंग ये जो सीए की डिमेंशंस है इसमें इधर उधर मूव ना करे। ठीक है दोस्तों, और ये जो सीए की वैल्यू होती है ये Plummer Block के नंबर के साथ में वेरी करती है। तो बढ़ते हैं दूसरे बेयरिंग नंबर की तरफ। दूसरा बेयरिंग नंबर है बाईस सौ नौ के। Plummer Block हमारा वही है SN 509, bearing number यहाँ पे चेंज हो गया है। तो बाईस सौ नौ के के लिए अडेप्टर स्लीव का यूज़ किया जाता है एच तीन सौ नौ और इसमें लोकेटिंग रिंग का साइज रहता है दोस्तों आठ एम एम और इसमें एक ही लोकेटिंग रिंग का प्रयोग किया जाता है। बेयरिंग की विड्थ होती है जो बाईस सौ नौ के बेयरिंग बेयरिंग है, इसकी जो विड्थ होती है वो होती है तेईस एम एम। बाईस सौ नौ जो बेयरिंग नंबर्स है दोस्तों ये डबल रो होता है, इसलिए इसकी विड्थ बारह सौ नौ बेयरिंग नंबर से ज़्यादा है। और अगर हम इसकी कैलकुलेशन देखेंगे, यानी बेयरिंग की विड्थ में लोकेटिंग रिंग का साइज हम ऐड करेंगे तो तेईस प्लस आठ हो जाएगा दोस्तों इकतीस एम एम, यानी यहाँ भी हमने सी ए की जो डायमेंशंस है उसको कवर कर लिया है लोकेटिंग रिंग के साथ में। इसके बाद दोस्तों जो तीसरा बेयरिंग है वो है बाई दो सौ नौ के, इसमें भी सेम अडेप्टर स्लीव का यूज़ किया जाएगा एच तीन सौ नौ, लोकेटिंग रिंग रहेगा आठ एम एम का, विड्थ बेयरिंग की सेम है तेईस एम एम, तो इसमें भी हम तेईस में आठ ऐड करेंगे तो इकतीस एम एम की जो सी ए की डिमेंशन है वो हमने कवर कर ली है। तो दोस्तों ऐसे ही हर एक Plummer Block में अलग अलग बेयरिंग नंबर के साथ में अलग अलग लोकेटिंग रिंग का यूज़ किया जाता है। तो ऐसे दोस्तों अगर हमको Plummer Block की सीए की डिमेंशन पता है और बेयरिंग की विड्थ हमारे पास है तो उससे हम लोकेटिंग रिंग का साइज निकाल सकते हैं। तो अभी हम बात करते हैं अडेप्टर स्लीव की कि एच दो सौ नौ और एच तीन सौ नौ में क्या फ़र्क होता है। दोस्तों यहाँ पे बारह सौ नौ के के लिए एच दो सौ नौ अडेप्टर स्लीव का यूज़ किया गया है और बाईस सौ नौ और बाईस दो सौ नौ के लिए एच तीन सौ नौ स्लीव का यूज़ किया गया है। इन दोनों बेयरिंग नंबर में सिर्फ बेयरिंग की विड्थ का ही फर्क है। बारह सौ नौ बेयरिंग नंबर्स है, उसकी बेयरिंग की विड्थ होती है उन्नीस एम एम और बाईस सौ नौ बाईस दो सौ नौ की विड्थ होती है तेईस एम एम। और यही फर्क है दोस्तों इसकी स्लीव में। एच दो सौ नौ जो स्लीव होती है उस स्लीव की विड्थ और उसका जो लोक नट होता है उसकी विड्थ, तो ये जो विड्थ होती है वो एच तीन सौ नौ स्लीव से कम होती है। ठीक है दोस्तों, और जो बाकी की डिमेंशंस होती हैं वो दोनों की सेम होती हैं, सिर्फ जो स्लीव की विड्थ होती है और जो उसके लोक नट की विड्थ होती है वो एच दो सौ नौ स्लीव की कम होती है एच तीन सौ नौ स्लीव के कंपेयर में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपने कुछ ना कुछ नया सीखा होगा। तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जाते जाते लाइक जरूर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.